Hello everyone and welcome to my channel. चलिए आज हम बनाते हैं poha. चलिए शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है दो कटोरी poha और इसे मैं भिगोकर एक साइड रख देती हूँ। ये देखिए भिगो दिया है मैंने, अब इसे एक तरफ रख दिया। दूसरी तरफ हम ले लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने लिया बड़ा चमचा सरसों का तेल। इसमें हमें मूंगफलियाँ तल के निकाल लेनी है। ये रही मूंगफलियाँ। देखिए मैंने बहुत ज़्यादा नहीं ली हैं, थोड़ी मूंगफली ली है और इसको मैं तल के निकाल लेती हूँ। देखिए हमारी मूंगफलियाँ डाल दी और ये एकदम ब्राउन कर लेते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें, विद इन सेकेंड्स ही हो जाती है। ये देखिए, और ये ली है मैंने करी लीव्स और मस्टर्ड सीड्स। करी लीव्स को मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। और ये लिए हैं मैंने आलू, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची। कढ़ाई हमें वही वाली यूज़ करनी है, उसी तेल में हमें मस्टर्ड सीड और करी लीव्स डाल लेने हैं। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे अनियन एंड ग्रीन चिली। उसके बाद बची हुई सब्जियां भी इसमें डाल लेते हैं, आलू, शिमला मिर्च और टमाटर। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब इसमें जाएंगे हमारे मैजिकल मसाले। इसको अच्छा सा मिक्स करने के बाद इसे टू मिनट्स के लिए कवर कर देते हैं, जिससे आलू हमारे गल जाएं। ये देखिए टू मिनट्स के लिए कवर कर दिया है। दूसरी तरफ हम देख लेते हैं जो poha हमने भिगोया था वो थोड़ा सा हार्ड हो गया है, उसको हम दोबारा से एक बार फिर से भिगोएंगे और सॉफ्ट होने तक वेट करेंगे। तब तक मैं धनिया भी काट के रख लेती हूँ। ये देखिए धनिया काट के रख लिया है। दो मिनट हो चुके हैं, मसाला हमारा हो चुका है, आलू गल चुके हैं। अब इसमें भीगा हुआ poha जो है वो डाल देते हैं और हल्के हल्के हाथ से हमें इसे मिक्स करना होगा। ये देखिए बहुत हल्के हाथ से मिक्स करना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया और हमारी फ्राई की हुई मूंगफली। और गैस मैंने बंद कर दी है। थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी लेमन जूस। मैंने एक नींबू लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए poha हमारा रेडी हो चुका है और ये बहुत बहुत ज़्यादा यम्मी लग रहा है देखने में और ये बहुत ही healthy breakfast होता है फ्रेंड्स। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए। Thank you so much friends for watching my channel. Don't forget to subscribe my channel. Bye bye.